हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके लिए यूनिक किचन टिप्स लेके आई हूँ। ये टिप्स आपके बहुत काम आने वाले हैं। ये छोटी छोटी टिप्स अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके समय की भी बचत होगी और आपका किचन का काम भी आसान हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन भी दबा दें। तो चलिए देर नहीं करते, वीडियो शुरू करते हैं। तो ये टिप बची हुई पूड़ियों से रिलेटेड है। तो अगर आपके पास बच, पूड़ियाँ बच गई हैं तो इनको ये थोड़ी सी हार्ड हो जाती हैं और कोई खाना पसंद नहीं करता। तो इनको अगर बिल्कुल सॉफ्ट करना है और जो पहले जैसे गर्म थी वैसे हमें गर्म करना है तो किस तरीके से हम गर्म करें। तो ये मेरी बची हुई पूड़ियाँ हैं। तो इसके लिए मैंने एक बर्तन में पानी गर्म कर लिया है। तो पानी हमें ज़्यादा नहीं लेना, बस थोड़ा सा लेना है और इसके ऊपर हम छन्नी रख देंगे। तो छन्नी को आप इस तरीके से रख दें या उल्टा भी रख सकते हैं, जैसे आपको रखना चाहें आप रख सकते हैं। और इसके ऊपर हम पूड़ियाँ रखेंगे। तो एक एक करके आप इस तरीके से पूड़ियाँ रख दें और इसको ढककर एक मिनट के लिए रख दें। एक मिनट बाद हमारी पूड़ियाँ गर्म हो जाएँगी, एकदम सॉफ्ट हो जाएँगी। स्टीम जो स्टीम निकलेगी ना, उससे हमारी पूड़ियाँ एकदम सॉफ्ट हो जाएँगी। तो एक मिनट हो गया है, अब हम इनको पलटा देंगे जिससे कि ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से गर्म हो जाएँ। तो पलटाने के बाद हम इसको एक मिनट के लिए फिर से ढककर रख देंगे। तो इसको हम फिर से ढककर रख देंगे। अभी भी सॉफ्ट हो गई है, लेकिन हमें थोड़ा सा दूसरी तरफ से भी गर्म करनी है। तो अब फिर से एक मिनट हो गया है। अब हमारी पूड़ियाँ अच्छे से गर्म हो गई हैं और सॉफ्ट भी हो गई हैं। अब हम इनको सर्व कर सकते हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे और सर्व कर देंगे। तो इस तरीके से आप अपनी पूड़ियों को गर्म कर सकते हैं, क्योंकि ये पूड़ियाँ अगर ठंडी हो गई हैं तो बाद में ये थोड़ी सी हार्ड हो जाती हैं और ये ठीक से खाते नहीं बनता। तो आप इस तरीके से गर्म करके इनको खा सकते हैं। तो अब चलते हैं अगली टिप की तरफ। कभी-कभी हमारे उबले हुए छोले बच जाते हैं, जैसे हमारे छोले ज़्यादा उबल जाते हैं और हम ग्रेवी में थोड़े से कम डालते हैं और थोड़े छोले इस तरीके से बच जाते हैं। तो इन छोलों को आप फटाफट बिना ग्रेवी के सब्ज़ी आप बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पैन लिया है और इसमें थोड़ा सा ऑयल लिया है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो हमने इसमें जीरा डाला है। जीरे के बाद हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे। तो मैंने दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है। जब हरी मिर्च अच्छे से भुनने लगे तो इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो प्याज को मैंने लंबा लंबा काट दिया था। तो आप जो भी सब्जियां डाल रहे हैं सारी लंबी लंबी काट के ही डालें। तो इस तरीके से हम सब्जी भी थोड़ा सा भून लेंगे और इसके बाद हम इसमें कैप्सिकम डालेंगे।
तो कैप्सिकम को भी मैंने लंबा लंबा काट लिया है और इसको हम मिक्स कर देंगे। तो थोड़ी देर हमें भूनेंगे जब तक कि हमारी प्याज और जो हमारी कैप्सिकम है वो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। इसमें आप लंबा लंबा कटा हुआ गाजर भी डाल सकते हैं। हमें इसको स्लो मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है, हाई फ्लेम पर नहीं भूनना है। तो अब हमारी प्याज और जो कैप्सिकम है वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो मसाले डालने के लिए सबसे पहले हम धनिया पाउडर डालेंगे। हमें बेसिक मसाले ही अभी डालना है। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है, नहीं तो हमारे मसाले जल जाएँगे। जब हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँ तो इसके बाद हमारे जो उबले हुए छोले हैं वो हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद हम इसको मिक्स कर देंगे। तो आप इस तरीके से मिक्स कर दें और थोड़ा थोड़ा मैश करते रहें। तो आप दूसरी स्पून ले लें जिससे कि इस ये अच्छे से मैश हो जाएँ। तो हमें ज़्यादा मैश नहीं करना, कुछ कुछ छोले एकदम पूरे रहेंगे और कुछ कुछ थोड़े मैश हो जाएँगे। तो वो खाने में भी अच्छे लगेंगे और थोड़ा देखने में भी एकदम अलग अलग नहीं दिखता, एकदम आ, मतलब अच्छा दिखता है। तो इस तरीके से मैश कर दें। तो हमने मैश कर लिए हैं, बस हमें इतना ही मैश करना है, ज़्यादा नहीं करना, नहीं तो इसका लड्डू बन जाएगा। और इसको मिक्स कर दें। मैश करने के बाद हम इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे और इसके बाद हम इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे। तो चिली फ्लेक्स से और चाट मसाले से हमारी रेसिपी का टेस्ट बहुत अच्छा आने लगता है। अब हमने इसमें एक चम्मच शेजवान चटनी डाली है और थोड़ी सी हम ग्रीन चिली सॉस डालेंगे। तो ये जो सॉसेस हैं वो डालने से हमारी जो छोले हैं उनका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा, एकदम डिफरेंट आपको ये सब्ज़ी लगेगी। सब्ज़ी या स्नैक्स में आप ऐसे ही खा सकते हैं, एक बाउल में लेके आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, या किसी पराठे के साथ खाना चाहे तो आप उसके साथ भी खा सकते हैं। तो इसको हमने मिक्स कर दिया है, तो आप देख ही सकते हैं कितनी अच्छी दिख रही है। अब हम इसको एक बाउल में सर्व कर देंगे। तो ये मैंने एक बाउल ले लिया है, इसमें हम अपनी छोले की जो सब्ज़ी है उसको हम डाल देंगे। तो आप इस तरीके से अगर आपके छोले पड़े हैं या स्पेशल बॉईल करके भी आप इस तरीके से बना सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगती है। तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं बिना मतलब रोटी पराठे के साथ, इसको आप ऐसे ही स्पून से खा सकते हैं, या आपको रोटी पराठे या पूड़ी के साथ खाने हैं तो आप उसके साथ भी आप खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगती है, बहुत यम्मी लगती है। तो आप इसको कभी भी बना सकते हैं, ये झटपट बन जाती है, इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता। तो आप चलते हैं दूसरी टिप की तरफ।
अब मैंने एक कटोरी में काजू लिए हैं। काजू को हम रोस्ट करेंगे तो ये मैंने बिल्कुल अलग तरीके से रोस्ट किया है। आप इन काजू को स्नैक्स के रूप में अगर खाना चाहें तो आप इस तरीके से रोस्ट करके बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने नमक लिया है एक पैन में। आपने जो भी नमक यूज़ करके रखा होगा, अगर कुछ रेसिपी बनाई होगी, जैसे केक बनाते हैं तो उसमें नमक चाहिए होता है, अगर कढ़ाई में केक बना रहे हैं तो अगर वो उसको भी आप रीयूज़ कर सकते हैं। तो इसमें हम काजू डाल देंगे। जब हमारा नमक अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें काजू डाल देंगे। काजू को हम मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से भूनते रहेंगे। जब हमारे काजू थोड़े से गोल्डन कलर होने लगेगा तब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। तो अगर आपके पास पुराना नमक नहीं है तो आप फ्रेश नमक ले लें और इसको इस तरीके से यूज़ कर लें और उसके बाद इसको संभाल के फिर से रख लें। जब दोबारा आपको काजू या कुछ और चीज़ें आपको बनानी है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, उसको आप बार बार यूज़ कर सकते हैं। तो अब हमारे काजू में हल्का सा गोल्डन कलर आ गया है, हमें बस इतना ही भूनना है और अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और हम इसको एक स्ट्रेनर में डाल के जो सारा नमक है वो निकाल देंगे। तो स्ट्रेनर में डालते ही नमक बड़े आसानी से निकल जाएगा। तो अब हमारे काजू बिल्कुल स्नैक्स के रूप में बिल्कुल बन के तैयार हैं। तो आप मैं इसमें कुछ भी जैसे नमक डालने की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको अगर कुछ चाट मसाला या कुछ दूसरी चीज़ अगर आपको इसमें मिक्स करना है तो आप कर सकते हैं, पर नमक डालने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे भी खा सकते हैं, ये एकदम नमकीन लगेंगे और टेस्टी भी लगेंगे। तो आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.